हेलो गुड मॉर्णिंग मैं मनीश तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज अपनी अगली वीडियो जिसमें हम देखेंगे UP TGT 2005 का सॉलुशन हिंदी में कहूं तो प्रशिक्षित सनातक सिक्षक चयन परिक्षा जिव विग्यान 2005 का सॉलुशन इसके जो है वह इंपोर्टेंट हो सकते हैं आपके एल्टी एक्जाम के लिए ठीक है क्योंकि मोर और लेस जो बाइलोजी का स्लेबस है वह क्या है सेमी है बाइलोजी मतलब बोटनी और जुलोजी ठीक है और केमिस्ट्री में आपको हो सकता है या थोड़ा भूत अपना ग्रेजुशन का भी पढ़ना पढ़ सकता है एल्टी के लिए जो उत्राघंट का एक्जाम है चलते हैं अपने पहले कोशन की और पहले कोशन में हमसे पूचाए सिंजेनिस कंडिशन की जो स्टैमन की है वह किस में देखने को मिलती है तो सिंजे सिंजेन में जब भी हमारे उपर का पौ्शन या एंथर क्या रहेंगे गिए अपस में क्या रहेंगे यूडे हुए अर ज़ोही में नीच वाला पार्ट्राट इनसी वह ब्लामें या कुछ दूरी पर रहेंगे अर इनके एंथर रहेंगे और इनके एंथर रहेंगे फि Will a है पैपर्स किसका मोडिफिकेशन है तो कैलेक्स के मोडिफिकेशन हम क्या बोलते हैं पैपर्स और यह हमको देखने को मिलता है सन फ्लावर के पहुंदे में चलते हैं अगले कोशन के और अगले कोशन में हमसे पुझा है बैंथा में हुकर का कौन सा क्लासिफिकेशन था तो हमें Careless Lineage के द्वारा लेकिन Careless Lineage के द्वारा यह पहले हमको दिया गया था तियो फ्रेस्ट के द्वारा चीक है तो चलते हैं अपने अगले कोशन की और अगले कोशन में हमसे पूछा है Solan A.C. के जो स्टैमन्स होते हैं वह कैसे होते हैं तो वह होते हैं हमारे apipatales अगले कोशन हमें हमें से पूछा गया है जो हमारी Gramini है Gramini Family में जो inflorescence यह फिर जो Gramini call है उसका जो push program है वह कैसा होता है तो वह होता है हमारा शुकी काहँ की शुकी ठीक है जिसे हम English में बोलता है spike of spikelets ठीक है तो फिर हम चलते हैं अपने अगले कोशन की तरफ अगला कोशन है हमारा कि which of the following is the largest family सबसे बड़ा कुल कौन सा है तो वो होता है हमारा S3AC या फिर Compo Zeta अगला कोशन हमारा marginal placentation है या सीमानत बीजान डियास है वो हमें किसमें देखने को मिलता है या किसका लक्षण होता है तो वो होता है हमारा leguminacy का और leguminacy के कुछ member होते हैं जैसे ग्राम चना या फिर पी मटर यह दोनों क्या है leguminacy के example है और इन दोनों में हमको क्या देखने को मिलता है हमें देखने को मिलता है marginal placentation ठीक है तो फिर हम चलते हैं हम अपने अगले कोशन की और अगला कोशन हमारा sew water बने सब मुझा होता है तो जैसा कि हम को पता है कि अपने सर चलता है अगले कोशन की और और खलता है चलते हैं अगले कोशन कोशन हमने सबदेन सब्सक्रिए होते हैं तो या जो रफाइड होते हैं वो होते हैं निडल शेप क्रिस्टल ओफ केल्शियम ओक्जलेट ठीक है तो फिर आब हम चलते हैं अपने अगले कोशन की और अगला कोशन है ग्रोथ रिंग्स आर फर्म ड्यू टू दा एक्टिविटी ओफ जो हमारी ग्रोथ रिंग्स हैं वो किसक की सक्रियता के कारण बनती हैं तो यह हमारी बनती है इंट्र एस्टेलर-कैम्बीयम या फिर हम इसको कह सकते है इन्ट्र? फैसिकुलर्कैम्-कैम्बीयम की सक्रियता की वज़ए से जो कि हमको देखने को को मिलता है डाइकॉट स्टैम में और रूट में अगला कोशन है अबनॉर्मल सेकंडरी ग्लोथ हमको किसमें देखने को मिलती है तो यह देखने को मिलती है हमें अगला कोशन है जो हमारा टीक वूड है मतलब टीक की लकडी हमको किसे प्राप्त होती है तो वह प्राप्त होती कॉर्कुरस से ठीक है बास्ट फाइवर हमको प्राप्त होते हैं या बास्ट रेस हमको प्राप्त होते हैं कॉर्सकुरस से ठीक है और कॉस्कुरस जो है वह हमारा साइन्टिफिक नेम किसका होता है जूट का होता है साइन्टिफिक नेम और जो इनका पूरा नाम है वह हमारा क छलते हैं अगले question कई पूछा गया है citronella oil is obtained from the leaves are मतलब जो citronella तेल है वो हमको प्राप्त होता है पतियों शे किसकी staff को हम है citronella तेल य्प प्राप्त होता है तो यह हम और फिन से होता है यह हमको प्राप्त होता है saim bu kg नेंडर के इसके पतियों से हमको सिट्रोनेला ओयल यूज होता है जो हमें सस्ते साबुन में देखने को मिलता है चलते हैं फिर अगले कोशन की और अगले कोशन में हमसे पूछा है और अगले कोशन की और अगले कोशन की और अगला कॉशन हमारा जो हमारा सिलेजणला है वो क्या है तो जो हमारा सिलाजनेला होता है एक तो वह होता है और दूसरा क्या होता है अगले कोशन में हमसे पूछा है जो टैरिस है उसके सोराई कैसे होते हैं तो वह होते हैं लीनियर और continuous टैराई सोराई जो होते हैं टैरिस के वह तो लीनियर होते हैं यह यते हैं लिए सोराई होते हैं या या फिर कभी-कभी आपको एक दूसरा औप्शन भी देखने को लीनियर गाइल सब मार्चनल फिसका नाम आथा historically इन, ए, लिणियर और सब मार्जनल और कॉंटििणयस और लिनियर सुडाई ही हम को देखने को एक और इसपीसिस में मिलते हैं जिसका नाम क्या है टेरीडियमug प्रतिती कैम और फ्राद sat फ्रस्ट्राइब करने दिना प्रस्थापितों कामी Ratio देनलों है उसका उत्तकोंषी जब नाया संतर और in 20 कि अयुद्टली लेचाज़ देथी स्थाइब सब्सक्राइब आई देश के रहने वाले थे चलते हैं अगले कोशोन में है क्ये थो सब्सक्राइब कि सब्सक्राइब में देखने को मलते हैं बैस छलते हैं फिर अपने हमें अगले कोशन देखने को मिला है प्र अपने कोता है यह इसा हमारे झांस प्रेजने प्रेजेम यह prasus मतला हमारे दोनों के पत्यों में प्रेजेंट होता है तो हमारा उप्षन नंबर क्या होगा चार बोथ साइकस और चलते हैं अगले कोशन के और अगले कोशन में हमसे पुछा गया है मैरमेकोफिली इस बैनेफिशियल एस्सेशेशन बेट्वीन फ्लॉरिंग प्लांट एंड म उसे क्या बोलेंगे मैरमेकोफिली तो मैरमेकोफिली का पूछा था तो इसलिए हमारा आंसर क्या होगा आंट्स होगा ठीक है मैरमेकोफिली बोलेंगे जब एक फ्लॉवर में पॉलिनेशन कौन कराएगा आंट्स की मदद से होगा या आंट क्या करेगा पॉलिनेशन करेग जो हमारे plants होते हैं उनमें क्या करता है atmosphere से oxygen क्या करता है अब्जॉर्ब करता है चलते हैं अफने अगले question की और अगले question हमसे पुछा गया है worms is the modification जैसा कि हम जानते है बल्विल हमारी किसकी modification होती है तो बल्विल हमारी modification होती है birds की और bulwils asexual reproduction के लिए काम आते हैं या vegetative reproduction के लिए काम आते हैं और हमारे किस में present होते हैं agave में agave bulwils are present in agave for their vegetative reproduction या फिर agave का जो vegetative reproductive part है वो क्या है bulwils है देखा जाता है कि मालो एक plant है मालो क्या है एक क्या है एक plant है इस plant में माल लिया हमारा एक stem है stem में क्या निकल रहा है flower है flower से पहले क्या बनता है bird लेकिन वो bird जब थोड़ी बड़ी हो जाती है और क्या हो जाती है इस flower से क्या हो जाती है या stem से क्या हो जाती है अलग हो जाती है और एक अलग नया plant बना देती है तो उस condition में हम इस bird को क्या बोलते हैं बलविल बोलते हैं ठीक है तो यह bird बलविल जो है यह bird का ही क्या है modification है ठीक है और ऐसा देखने को मिलता है हमें अगेव के plant में ठीक है हम अगले question के और हम से पूच्छा गया है जो हमारा hypen hypenthodium in florosense यह important characteristics किसकी है तो मतलब यह जो push program है यह हमारा किसका लग्षंड है तो यह जो है हमारा लग्षण होता है ficus का चलते हैं अगले question के और अगले question हम से पूच्छा गया है cyt museum in florosense is a characteristic of family यह जो हमारा साइथेशियम है यह कैटूरिया पुष्पगरम किसका लग्षण होता है तो यह हमारा लग्षण होता है हमारी यूफएरबेसी कुल का अगले कोशन में हमसे पूछा है स्ट्रेप्टोमाइसिन इस प्रडियूज भाई स्ट्रेप्टोमाइसिन है कौन बनाता है या किसमें उत्पन होता है या फिर कौन उत्पन इसको करता है तो जो हमारा स्ट्रेप्टोमाइसिन यह उत्पन करता है स्ट्रेप्टोमाइसिस ग्र डिस्कावर गया था या किस साइंटिस्ट की क्या थी खोजी थी तो जैसा कि हम जानते हैं इसी को हमें एक दूसरे नाम से भी जानते हैं जिसका नाम होता है Transformation Principle तो जो Transformation Principle है वो किस नहीं दिया था Fred Griffith ने या कभी-कभी इनका नाम क्या लिखा जाता है खाली Griffith लिखा जाता है ठीक है या Griffith लिखा जाता है चलते हैं फिर अपने अगले कोशन की और अगला कोशन है हमारा जो हमारी Crossing Over है वो किसके के बीच में होता है या Crossing Over किसके माद्य में होता है तो जैसा कि हमको पता है हमारा Crossing Over होता है Non Sister Chromaidée के बीच में वोता है और Homologous Chronosome के होने चाहिए मतलब Non Sister Chroma deutlich homologous Chroma Deusom होता है उनके बीच में क्या होता है Crossing Over अगले में हमसे पूछा है वॉल्वॉक्स के थैलस को हम क्या बोलते हैं तो वॉल्वॉक्स का जो थैलस होता है उसको हम क्या बोलते हैं सिनो भी हम बोलते हैं अब चलते हैं अपने अगले कोशन के और अगले कोशन में हमसे जो है वो पूछा गया है क्लोरोप्लास्ट पूछा गया है यूलोथ्रिक्स क तो यूलोथ्रिक्स का जो हमारा क्लोरोप्लास्ट होता है वो के शेप का होता है तो वो होता है हमारा गडल शेप का होता है ठीक है कभी-कभी इसी को शी शेप भी बोला जाता है शी शेप और गडल शेप भी कभी कबार ये भी बोला जाता है ठीक है चलते हैं फिर अपने अगले कोशन की और अगले कोशन में हमसे पूझा है अगर-अगर किसका important source है या मतला important source of अगर-अगर या फिर मैं ये कहूं जो हमारा अगर-अगर है इसका महत्पोर्ण शोत कौन ह या फिर ये किस से हमको मिलता है blue-green algae से red algae से brown algae से या dietum से तो जो अगर-अगर है ये हमको मिलता है red algae से ठीक है red algae उत्पन्न करती है अगर-अगर नामक substance जिसको हम genetic engineering में बहुत बार इस्तेमाल करते हैं या bio technology में भी इसका कभी कभार as a medium की तरह है इसका काम करते है ठीक है य यह जो हमारी रेड एलगी है red algae जो होती है हमारी जैलडियम G-E-L-I-D-I-U-M जैलडियम ग्रैसी लेडिया जी आरे सी आई एले आर आर आई ए ग्रैसी लेडिया या फिर एक और हैं G-I-G-A-R-T-I-N-A जी आर्टिया ये तीन हमारे जो है एग्जांपल है red algae से इन से हमें मिलता है क्या अगार अगार कभी कबार इनका नाम भी दिया जाता है कि हमें किसे मिलता है जैलडियम G-I-G-A-R-T-I-N-A से हमको इन तीनों ये red algae के एक्जांपल है और इन ही से हमें क्या मिलता है अगार अगार जैल चलते हैं अपने अगले question कि और अगले question हमसे बीचा है जो हमारी fungi imperfecta है या fungi imperfecta ही है जिसको हम deutermycetes बोलते हैं इनमें क्या चीज नहीं होता है तो जो deutermycetes होती है या जो deutermycetes होती है इनमें sexual reproduction ना होने के कारण ही इनको हम क्या बोलते हैं imperfect fungi ठीक है तो हमारा ensemble क्या होगा sexual reproduction correct होगा अगले question में हमसे पूछा गया है जो हमारे likens है वह ecologically important क्यों है तो जो likens होते हैं अगर हमसे पहले उगने वाली species होती है उसे हम क्या बोलते है पायोनियर species और वह कौन होती है लाइकन होती है तो यह था इसका पार्री स्तिथी की द्रिष्टी से लाइकन महत्वपून होता है ठीक है जब भी हमें पारी सित्री की दिरिष्टी से पूछा जाएगा तो हमारा आंसर क्या होगा पाइनियर स्पीसिज वाला करेक्ट होगा चलते हैं अगले कोशन के और अगले कोशन में हमसे पूछा गया है हाव मैनी लिंकेज गुरूप सार प्रेजेंट इने सेल विच है टैन पेर ओफ क्रोमोजोम मालो एक कोशी का जिसमें गुर्ण सुत्रोम के दस जोड़े होते हैं उसमें कितने सहलगन वर्ग होंगे तो जब भी हमसे ऐसा कोशन पूछा जाएगा तो हमारा उसमें क्या होना च होता है यह क्या होता है यह क्या होता है एक पैथोजन होता है वह भी एंटर सेलियर चलते हैं क्यों के वर अगले कोशन में हमसे पूछा गया है जो कॉलिफाज होता है कॉलिफाज 5 into 174 कंटेन जो आप ये structure देख रहे हैं जो ऐसे बना रखा है इसको हम क्या बोलते हैं 5 कॉलिफाज या कॉलिफेज 5 into 174 कंटेन आप से इसका क्या पूछ रहा है genetic material पूछ रहा है कॉलिफेज का तो जो हमारा ये कॉलिफेज है इसमें हमारा इसका genetic material कैसा होता है ये होता है हमारा single extended DNA ठीक है तो हमारा answer क्या होगा ये correct होगा चलते हैं अपने अगले question की और अगला question है हमारा AIDS is caused by तो जो हमारा AIDS होता है वो किस से होता है तो हमारा क्या होता है AIDS virus की मदद से होता है ठीक है वाइरियोन मीन वाइरियोन का अर्थ क्या होता है तो जो हमारा वाइरियोन है वाइरियोन का मतलब होता है complete form of virus मतलब virus की पूर्ण अवस्ता अगला question है इन में से कौन सा क्या है micronutrient मतलब सूक्ष्म पोशक्तत्व क्या है तो जब भी सूक्ष्म पोशक्तत्व की बात आती है तो हमारा वो क्या होता है magnesium अगले question में हमसे पूछा गया है absorption of water by root increased मतलब जड़ों द्वारा जल का अवस्ता बढ़ता है कब जब transpiration rate बढ़ जाता है मतलब वाशपोर सर्जन दर बढ़ जाती है मतलब जब भी पौधों में वाशपोर सर्जन दर बढ़ेगी तो जड़ द्वारा जल का आवस्ता बढ़ेगा चलते हैं अपने अगले question की ओर अगले question में हमसे पूछा गया है the most widely accepted theory for ascent of sap in trees मतलब विरिक्षों में रसा रोहन का of diction and jolly मतलब जो theory दी थी वो किस ने दी थी diction and jolly ने दी थी और वो क्या था हमारा transpiration pull and cohesion theory अगले question में हमसे पूछा है H.J. Muller को nobel prize मिला है 1946 में किस काम के लिए ठीक है तो H.J. जो Muller थे इन्होंने हमारा काम किया था X-ray mutation के उपर जिनके लिए इनको क्या मिला था 1946 में nobel prize और इन्होंने काम किया था ड्रॉसोफिला में मतलब ड्रॉसोफिला में mutation बताया था X-ray के द्वारा अगला question हमारा Green house is factors related to जो हमारा हरित ग्रहे परभाव सम्मंदित है किस से सम्मंदित है लेकिन जो हमारे पाइरिनोड होते है वो भी हमारे बहुत कम होते है एक या दो पाइरिनोड भी हो सकते है ठीक है जिसके लिए हमारे option हम देखते है जो हमारे पाइरिनोड होता है उसमें few लगाते है मतलब one कलोरोप्लास प्रदर्शित किया जाता है तो यह हमारा प्रदर्शित किया जाता है है कि हमने कितनी oxygen बहार छोड़ी और उसके लिए कितना oxygen लिया ठीक है तो हमारा CO2 upon O2 यह होता है इसका correct formula होता है respiratory question को दर्शानने के लिए ठीक है इसका मतलब होता है किसी प्रक्रिया के लिए या किसी की oxidation के लिए हमने कितना CO2 जो है वह बहार छोड़ा और कितना oxygen हमने लिया ठीक है और यही formula होता है RQ का चलते हैं अपने अगले question की और अगला question है हमारा outer sorry other name of glycolysis glycolysis का दूसरा नाम तो वह होता है EMP pathway इसी को ही हम बोलते हैं अगले question में हमसे पुछा गया है what is C2 cycle C2 cycle क्या होती है तो जो हमारा glycolate cycle होता है इसी को हम क्या बोलते हैं C2 cycle या carbon cycle यह होती है light dependent होती है और इसका relation किसके से होता है पर उक्सिसों माइटो कॉंट्री और chloroplast से चलते हैं अगले question में अगले question में हमसे पूछा गया है biological nitrogen fixation में इन मैंसे कौन सा element important role play करता है तो वह करता है हमारा molybidum molybidum सबसे ज्यादा हमारा मुख्य भूमी का निभाता है जैविक nitrogen nitrogen इस्थिनी की करण में अब चलते हैं हम अपने अगले question के और अगले question में हमसे पूछा गया है sunflower का botanical नाम बताना है मतलब veganic नाम बताना है तो वह होता है हमारा helianthus anus अगले question में हम पूछे है जो हमारा 24D होता है वह एक synthetic होता है मतलब एक consume dish tastes होता इसको हम क्या बोलते हैं यह हमारा ऋग्जन इसे हम बोलते हैं synthetic oxyn चलते हैं अगले question के और अगले question में हमसे पूछा गया है जो हमारा gaseous hormone है इन में से कौन सा है जो हमारा ishol होता है सेरी बैलम को चलते हैं हम अपने अगले कोशन की और अगले कोशन में हमसे पुछा गया है largest body cell कौनसी है तो जो हमारी largest body cell होती है उसको हम क्या बोलते है neuron यह सबसे बड़ी कोशी का होती है हमारे शरीर की अगला कोशन है vagus nerve is मतलब vagus tantrica होती है तो vagus tantrica वो होती है वो हमारी कैसी होती है मतलब spinal nerve होती है sympathetic nerve होती है 10th cranial nerve होती है या parasympathetic nerve होती है तो जब भी हम अपनी vagus nerve की बात करते हैं यह होती है दसवे नंबर की या 10 cranial nerve चीक है अगला कोशन है हमारा how many pairs of cranial nerves in mammal purely sensory मतलब इस तनियों में कपाली तंत्रिकाओं के कितने जोड़े सुद्ध शमवेदी होते हैं तो जो हमारे सुद्ध शमवेदी होते हैं वो कितने होते हैं हमारे तीन ही होते हैं शुद्ध समवेदी कौन-कौन से पहली दूसरी और आठ फी यह तीनों क्या होती है हमारी शुद्ध समवेदी चलते हैं हम अपने अगले कोशन की और अगले कोशन में हमसे पूछा गया है नियूरो हाइपोफाइसस सिक्रीट जो हमारे नियूरो हाइपोफाइसस हैं यह क्या सिक्रीट करते हैं तो यह हमारे secret करते हैं दो हर्मोन जिनका नाम होता है क्या नाम होता है oxytocin और vasopresin और neuro hypothesis हमारा जो secret होता है वो होता है posterior pitutory से ठीक है मतलब जो हमारा pitutory gland है उसके posterior part से ये secret होता है ठीक है चलते हैं फिर अपने अगले question की हो अगले question में हमसे पुछा है mutation theory explaining organic evolution was proposed by मतलब जैव उद्विकास की व्याख्या करने वाले उत्व परिवर्तनवाद को प्रतिपादित किया था किसने प्रतिपादित किया था यूगो डिवरीज लिविस पास्चर एरैसमस डार्विन या विलियम हार्वे तो जो हमारा यह organic evolution है इसको प्रपोस्ट किया था यूगो डिवरीज ने mutation theory के द्वारा चीक है अगला question है in the eyes blind spot optic disc is called because मतलब नेत्रों में अंध्र बिंदू इसलिए कहलाता है क्योंकि क्योंकि जो हमारे अंध्र बिंदू है इनमें क्या होता है यह light को sensitive नहीं होती है मतलब insensitive to light चीक है अस सब्वेदन सीलता होती है प्रकाश के प्रती और इनमें यह एक बिंदू है जिस पर नेत्र तंत्री का द्रिष्टी पटल को छोड़ देती है और इस पर पतिमिंब नहीं बनता है यह तीनों काम कौन करता है blind spot के इसी के कारण इसको क्या बोलते है blind spot बोलते है आंक में ठीक है तो हमारा all of the above सही होगा चलते हैं हम अपने आखरी प्रश्ण पर इसमें है the friction between the eyelids and the count avoided by the secretion मतलब पलकों तथा कॉर्णिया के बीच रगड नहीं लगती है श्रवण द्वारा मतलब पलकों के बीच में और कॉर्णिया के बीच में वह रगड नहीं खाते हैं किसके श्रवण द्वारा तो जो हमारी मीबोमियल गरंथी होती है यह निकालती है एक secretion यह एक श्रवण करती है जिसके कारण हमारे पलकों में और हमारे कॉर्णिया के बीच घर्षण नहीं होता है चीक है और यह होती है हमारा modification होती है sebaceous gland की s-e-b-a-c-e-o-u-s sebaceous gland इसकी क्या होती है यह modification होती है चीक है और अगर bird की बात करूं यह amphibian की बात करूं तो इनी को हम क्या बोलते हैं h-e-r-d-a-r-i-a-n-herdarian gland चीक है चलते हैं फिर अपने अगले कोशन की ओर अगला कोशन है हमारा glucose hormone is secreted by जो हमारा glucose hormone है यह श्रावित होता है तो यह जो है यह हमारा श्रावित होता है alpha cell of eyelids of langerhand से चीक है अगला कोशन है vasopressin is related to जो हमारा vasopressin का संबंद होता है वो किस से होता है तो हमारा इसका संबंद होता है concentration of urine मतलब urine के या मूत्र के सांद्रन से अगला कोशन है hormone controlling calcium level तो हमारे blood में calcium level को control करने वाला hormone होता है वो होता है पैरा थार्मोन ठीक है अगला कोशन है अगले कोशन में हमसे पूछा गया है ovulation in mammal is caused by जो ovulation होता है mammal में वो किसके कारण होता है तो ovulation जो होता है mammal में वो होता है LH और FSH के कारण ठीक है LH मतलब luteinizing hormone और FSH मतलब follicle stimulating hormone ठीक है यह हमारे कहां से निकलता है pituitary gland के और कहां से adeno hypo physis से ठीक है चलते हैं अगले कोशन में अगले कोशन में हमसे पूछा गया है deficient production of STH in early life leads to मतलब प्रारंबिक अवस्ता में STH का कम उत्पादन पैदा करता है क्या पैदा करता है तो वो हमारा क्या पैदा करेगा वो पैदा करेगा dwarfism मतलब जब STH हर्मोन कम निकलता है हमारे शुरुवाती जीवन में तो उसमें हमने क्या देखने को मिलती है बौनापन देखने को मिलता है उसके कारण चलते हैं अगले कोशन के और अगले कोशन में हमसे पूछा गया है एपी कल्चर क्या होता है तो जैसे कि हम जानते हैं एपी कल्चर क्या होता है मधुमक्षी पालन तो हमारा क्या होगा culture of honeyby चलते हैं अगले कोशन में हमसे पूछा गया है respiratory quotient is not less than one respiratory quotient एक से कम किसमें नहीं होता है तो वह होता है हमारा कार्भोहाइड इसमें हमको देखने को मिलता है कितना वन देखने को मिलता है मतलब आर क्योंकि वैली कितनी होती है वन होती है अगले कोशन में हमसे पूछा गया है दा कैपसिटी ओव लंग फॉर इयर इने हैल्दी मैनिज अबाउट मतलब एक स्वस्त मनुष में वायू के लिए फेफ़डों की समता होती है लगभग कितनी चमता होती है तो जैसा कि हमको पता है हमारी लगभग चमता कितनी होती है 3000 ml चलते हैं अगले कोशन की और अगले कोशन में हमसे पूछा गया है जो हमारा गलाइकोलाइसिस होता है उसका एंड़ प्रोड़क्ट क्या होता है तो जैसा कि हम जानते हैं हमारा गलाइकोलाइसिस का एंड़ प्रोड़क्ट जो होता है वह होता है पायरविक एसिड ठीक और पाइडविक एसिड जो है वो हमारा थिरी कारवन कंपाउंड होता है ठीक है चलते हैं अपने अगले कोशन की और अगले कोशन में हमसे पूछा गया है अस्तमा एक रेस्पारेटरी डिजीज में इस्पाजम से ठीक है अब चलते हैं हम अपने अगले कोशन की और अगले कोशन में हमसे पूछा गया है दा स्मॉलेस्ट ब्लड वैसल इंदा बॉड़िज मतलब शरीड की सबसे छोटी रोधिर वहानी होती है तो वह कौन से होती है हमारी कैपिलरी अगले कोशन में हमसे पूछा गया है इनहीं डर्ल डर्ड न gibi ड्ड वालियो ओफ ब्लड Haupt required थ्रोंबो साइट पर क्यूविक हमारे मनुश्य आप मतलब पूछा गया है की जो ब्लट प्लीट लेट तरत होती है कि उनकंट कितना होता है पर क्यूबशा में में तो वो होती है हमारी दो लाग से तीन लाग चीक है नॉर्मल काउंट है ब्लड प्लेटलेट्स का चलते हैं हम अपने अगले कोशन की और अगले कोशन में हमसे पूछा गया है मतलब हिमोगलोविन का ओकसीजन विखन दन वक्र होता है तो वे हमें कैसा देखने को मिलता सिगमोड़ शेप का देखने को मिलता है अब चलते हम अपने अगले प्रश्णी की और अगला प्रस्ण है हमारा blood group of AB contain जो हमारा blood group है AB का उसमें क्या-क्या होता है तो जैसा कि हम जानते हैं जो हमारा AB blood group है उसमें क्या होता है antigens A और B दोनों होते हैं लेकिन जो antibodies होती है वो present नहीं होती है तो जैसा कि हमको पता है इसमें क्या दिर्ख है no antibodies तो हमारा यह option क्या होगा इसका correct answer होगा चीक है चलते हैं अपने अगले प्रश्णी की और अगला कोशन है हमारा रुधिर वहनियों में रुधिर का थक्का जमना रुका करता है किसके द्वारा रुका करता है हमारी रुधिर वहनियों में थक्का जमना मतलब कोगलेशन नहीं होता है किसके द्वारा थीक है तो वह है हमारा हीपेरिन हीपेरिन किया करता है हमारे बलड में मतलद हमारे blood में कोगलेशन को रोखता है ठीक है अगला कोशन हमारा मनुश्री के वरिकक में निर पंदन डाब होता है लग-भख मतलब फिल्ट्रेशन प्रेशर बताना है हमारे human kidney में तो जो हमारा फिल्ट्रेशन जो हमारा प्रेशर होता है वो कितना होता है वो होता है 15 mm Hg ठीक है अगला कोशन है synthesis of urea in liver take place by जो हमारा urea का बनना है liver में वो किसके द्वारा होता है तो वो आता है और निथीन साइकल के द्वारा liver में होती है और निथीन स्वाइकल और जिसके कारण क्या बनता है yurea बनता है अगला कोशन है adult rabbit की kidney कैसी होती है तो जो हमारा adult rabbit है उसकी जो kidney होती है वो हमारी कैसी होती है वो होती है गेस्टीलेशन से स्टार्ट होती है उघ्णा कोशन है हमारा एंजाइम का नौन प्रोटीन पार्ट को हम क्या कहते हैं तो हमारा एंजाइम है उसका नौन प्रोटीन पार्ट को हम बोलते हैं प्रोस्थेटिक ग्रूप अगला है only one ovary is present in the मतलब एक ovary किसमें उपस्तित होती है human में जो females होती है उनमें व्री कितनी होती है दो होती है ovaries लेकिन हमें पूछा है वह बताओ जिसमें सिर्फ एक ovary present होती है तो वह हमारा जो हमारी जो हमारी वर्ट होती है उनमें एक ही ovary present होती है आगला कोशन हमारा Bioluminescience Is Existed by bioluminescience को कौन प्रदरशित करता है तो जैसा कि हम जानते हैं ये हमारे ник anche ये क्या करते हैं Bioluminescience के phenomena को शो करते है क्राइब ओर उसका आंसर क्या है मारा को हमने रखा हुआ है अपने अगले कोशन के और अगले कोशन में हमसे पूछा गया है समुद्री घोड़ा होता है समुद्री घोड़ा एक क्या होता है मतलब सी होड जो है वह हमारा क्या होता है तो हमारा होता है एक फिश होता है मतलब एक प्रकार की मचली होती है अगला किसकी इस्टडी है या किसका अध्यान है तो सिनेकोलोजी जो हमारा अध्यान होता है वह होता है Community का in relation to environment मतलब वाता वरन के संबंध में समुदाय का अध्यान हम इसे क्या बोलते हैं सिनेकोलोजी बोलते हैं चलते हैं अपने अगले कोशन की और अगला कोशन है study of animal in relation to its environment is called autocology चलते हैं अपने अगले कोशन की और अगले कोशन में हमसे पुछा है pyramid of number is inverted in case of मतलब जो संख्या का pyramid उल्टा होगा वो किसके केस में होगा तो जब हम चारों option को देखेंगे इनको ध्यान से पढ़ेंगे समझेंगे तो हमको पता लगेगा जो हमारा sugar cane ecosystem है इसमें जो हमारा pyramid of number है वो क्या होगा उल्टा होगा चीक है तो चलते हैं आप अपने अगले question की और अगले question में हमसे पूछा गया है utrophication जो है वो utrophication क्या होता है तो utrophication हम बोलते हैं high production of in aquatic system मतलब utrophication का मतलब होता है एक जली परितंत्र में उच उत्पादन से ठीक है अगला question है एलोपेट्रिक species is due to मतलब एलोपेट्रिक species होता है कब होता है भोगूलिक प्रिथक करण के कारण ठीक है जब भी geographic isolation होगा तो हमें क्या देखने को मिलेगा एलोपेट्रिक species अगला question है lens and retina of the vertebrate I are developed from मतलब lens और retina है तो वो हमारी कौन सी layer से बनते हैं तो यह दोनों जो बनते हैं वो हमारे किस से बनते हैं एक्टोडर्म से बनते हैं अगला question है हमारा memory glands are modified मतलब जो हमारे इस्तन ग्रंथियां रूपांतरित हैं तो इस्तन ग्रंथियां जो है वो हमारी क्या रूपांतरित हैं sweat glands अगला question है elastic cartilage can be seen in मतलब लचीली उपास्तिति की दिखाई देती है यह हमको कहा पर दिखाई देती है यह हमको दिखाई देती है mammals के पिन्ने में ठीक है पिन्ने of mammals अगला question है most convincing in Darwin theory is मतलब Darwin के सिद्दांत में अत्यधिक युक्ती युक्त है तो Darwin के थियोरी में जो हमें most convincing part लगता है उसका वो क्या होता है formation of species मतलब जातियों का निर्मान अगला question है हमारा man which of the following set of structure present all vestigial structure in human body vestigial structure का हमें बताना है मतलब संग्रचना में कौन सा निमलिखित set मानव शरीर के सभी अवशेशी रचनाओं को परदर्शित करता है तो जब हम अपना option देखेंगे तो हम उस मेराम से बता सकते हैं कॉकिक्स वर्मीम फॉर्म अपेंडिक्स और कान की जो मसल्स होती है यह तीनों क्या होती है मारी vestigial structure होती है चलते हैं अगले question क्यों अगले question में हमसे पूछा गया है reptile और bird का connective link बताओ तो तुझ reptile और bird का connective link कौन होता है हमारा archeopteryx अगले question में हमसे पूछा गया है जो हमारे analogous organ है इन में से उनके लिए कौन सा option सही रहेगा तो जो हमारे analogous organ है वो होते है wings of insect and feather of birds अगला question है homo erectus जो है यह scientific name किसका है तो homo erectus जो है यह scientific name होता है java और parking man दोनों का अगला question है zoological name बताना है java ape man का मतलब pithi centropus का चीक है zoological name बताना है तो इनका zoological name होता है homo erectus अब चलते हैं हम अपने अगले question की और अगले question में हमसे पूछा गया है primate include primate में क्या क्या आते हैं तो loresis, lemurs, transient, monkey, ape और man यह सब किसमें आते हैं primates में आते हैं अगले question में हमसे पूछा गया है homo sapiens appeared on the scene only जो homo sapiens है वो कौन से scene में हमको देखे गए हैं 2000 साल पहले 20 साल पहले 10,000 साल पहले 40,000 साल पहले या none of the above तो जो हमें homo sapiens जो हैं वो हमारे appeared हुए हैं कब police tro scene epoge में तो वो है हमारा 10,000 years ego वाला answer क्या होगा correct होगा चीक है कहीं कहीं पे इसका answer 2000 वाले 20,000 वाला भी दिया हुआ है लेकिन जब हम कोशन को देखेंगे episode को देखेंगे तो हमारा 10,000 वाला क्या होगा correct होगा चीक है मतलब police tro scene epoge में चीक है चलते हम अपने अगले question क्यों रगले question में हमसे पुछा गया है honey is honey जो है वो क्या है या मतलब शहद होता है शहद क्या होता है यह होता है nectar mixed with saliva and stored in honey sack ठीक है मतलब शहद थैली में संग्रहित लार्युक्त पराग रस अगला question है largest इंडिया मतलब भारत का श्रप्षे अधिक रेशम उत्पादन वाला राज्य जो है वह कौन सा है तो वह होता है मारा करनाट का जो की total 70% सिल्क बनाता है 70% of total silk in India चलते हैं अगले question क्यों अगले question में हमसे पुछा गया है sex linked disease इन में से कौन सी है तो जैसा कि हमको पता है colorblindness हमारी क्या होती है sex linked disease अगला question है mongoloid condition is related to मतलब mongoloid condition तो जैसा कि हमको पता है हमारी mongoloid condition जो है वह होती है trisomic condition होती है वह हमको किसमें देखने को मिलती है Mic down syndrome में चलते हैं अगले question की और अगले question कि लेह में से पुछा गया है symbiotic bacteria इन cancel कौन है तो जैसा कि हम जानते हां हमारा rhizovium क्या है symbiotic bacteria है अगला question है मारा डेली मुमेंट ओफ लीव is an example of, मतलब, पत्यों में दैनिक गती उधारण है, दैनिक गती जो होती है, वो किसका उधारण होती है, सरकाडियम रिदम का, अगला कोशन है, रोल ओफ प्लेसेंटा, प्लेसेंटा की भूमी का बताई है, प्लेसेंटा की भूमी का होती है, nutrition तरीका, तंत्र विक्सित होता है, फल्सुरूब, किसके फल्सुरूब विक्सित होता है, तो वो हमारा न्यूरूलेशन के फल्सुरूब विक्सित होता है, central nervous system या CNS, अगला पुछा है, gestation period in man is about, मतलब मानाव में, प्रसर्व या प्रस्वन काल होता है, लगभग, तो मान में, बच्चा कब से कब तक रहता है, मतलब फटिलाइजेशन से लेके, और बच्चे के मा के गर्व से बाहर आने तक के समय को हम क्या बोलते है, gestation period, और वो कितना होता है, 36 week का, या 9 months, plus minus 10 days, चलते हैं, अगले कोशन के और, अगले कोशन में हम से पूछा गया है, term gene refers to, मत जीन शब्द है, इसका अभी प्राय होता है, DNA का एक भाग, मतलब I portion of DNA का, मानलो यह इतना बड़ा DNA है, मैं इसको अलग-अलग भागों में काट देता हूं, तो जो इसका एक भाग होगा, यह क्या होगा, पहला gene, दूसरा भाग, क्या होगा, दूसरा gene, तीसरा भाग, तीस जीन, चौता भाग, चौता जीन, पांच वाग, पांच वाग, पांच वाग जीन, ठीक है, मतलब यह जो DNA सेग्मेंट है, इसमें कितने हैं, पांच जीन है, एक, दो, तीन, चार, पांच जीन से यह मिलके बना हुआ है, चलते हैं, फिर अपने अगले question की ओर, अगला question है हम Colorblind Man, Marries the Daughter of a Colorblind Man, मतलब, एक वर्लांद पूरुष की शादी, एक वर्लांद पूरुष की पूत्री से हो जाती है, तब उसकी संतानों में क्या देखने को मेलेगा, उनकी कोई भी पूत्री वर्लांद नहीं होगी, सभी पूत्री वर्लांद होगे, सभी पूत्रियां वर्ल परशेंट पुत्र वर्णान होंगे तो जब यह कंडिशन मिलती है तो 50% क्या होंगे कलर ब्लाइडनेस होंगे अगला कोशन है हिपोपुटाइमस मतलब जो हमारा हिपोपुटाइमस है वह कौन से देश में पाया जाता है तो यह हमारे पाया जाते हैं मूनली अफ्रीका में और इनकी दो प्रचातिया वहां देखने को मिलती है आक्टोपस बिलोंग टु क्लास मतलब जो हमारा ऑक्टोपस है वह किस क्लास से सम्मन्दित है तो जो हमारा ऑक्टोपस है यह हम इसको बोलते हैं डेविल फिश यह हमारा आता है सिफैलो पूडा में और फाइलम क्या होता है मॉलस का अगला कोशन है main basis of classification of फाइलम प्रोट अगले question की और अगले question में हमसे पुछा गया है what is a nematocyst nematocyst क्या है तो जैसा कि हमको पता है वो जो हमारा nematocyst होता है वो होता है एक part of neidocyte मतलब neidocyte का एक हिस्सा part of neidocyte चीक है यह मतलब हम यह कह सकते है part of a cell चीक है तो फिर चलते हैं हम अपने अगले question की और अगला question है pseudopodia of amoeba are important for amoeba के pseudopodia है वो किस चीज के लिए important है तो जैसा कि हम जानते हैं वो हमारा pinocytosis ठीक है चलते हैं अगले question की और अगले question में हमसे पूछा गया है in which of the following is the most primitive mollusk मतलब इन में से आदेम mollusk कौन सा है तो जो हमारा आदेम mollusk होता है वो होता है नियोपलीन अब चलते हैं इस वीडियो के आकरी प्रश्ण पर इसमें हमसे पूछा गया है अधरिश होती है तो वह होती है हमारी लेट प्रोफेस में तो यह थे हमारे इस वीडियो के questions बाकि हम मिलते हैं आप से अगले वीडियो में